नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल एसके अगरी कल्चर में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले नील गायों से सुरक्सा के लिए हमारे खेत के चारो और अगर हम एस परकार की जैसे आप इस वीडियो में यह दिवार देख पा रहे है पत्रों की दिवार अगर एसी दिवार अगर हम जो है अपने फसलों के शुरक्सा के लिए अपने खेत के चारो और करते हैं तो इसमें आपको कितना खर्चा लग जाएगा और किस तरीके से ये दिवार आपको हमेशा के लिए बेनिफिट देती रहेगी आज की इस वीडियो में उसी को लेकर हम बात करने वाले हैं तो वीडियो पर नहीं आए हो तो चैनल पर नहीं आए हो तो निचल आलाक सो में सस्काइब का बटन मिलेगा क्लिक करके चैनल को सस्काइब कीजिए और पास आए बेल आइकन को दबा देना ताकि हर वीडियो का नो चाही भी 6 पिट हैं तो कोई भी ने लगाए इनको इदर से उदर फान नहीं सकते हैं तो आपके खेत में आने का सवाल ही नहीं पैदा होता है तो अगर आपके जमीन जो है जैसे अभी आप यह मेरी जमीन देख रहे हो यह पुरा का पुरा प्लोट है इसी से यह पत्तर हमने निकलवाए हैं यहाँ पर तोड़ी मिट्टी भी डलवाए है ती क्योंकि जादा खड़े हो गये थे खेत में तो यहाँ पर मिट्टी डलवाए बाकि आगे की साइड़ आप देख रहे हैं कि मिट्टी नहीं डलवाए है क्योकि उदर जादा बड़े पत्तर नहीं थे-th ape Ly जो यह दिवार कर रहे हैं और आगे भी आप देख सकते हैं यह यहाँ पर अभी भी काम चल रहा है तो इदर हमने पत्तर यह इस खेट से जैसी भी की जरीए निकलवाए बहर डाल रहे हैं और इधर जो है लोडर के जरीए जो हम इन पत्रों को रखवा रहे हैं और इस तरह के आपके पास अगर लाल मिटी हो और इसी तरह के पत्तर अगर आपकी मिटी से निकल रहे हैं तो आपके लिए सबसे बेश्ट तरीका होगा आप किसी भी प्रकार की फैंसिंग के चक्कर में ना पड़े किसी भी प्रकार की जाली की चक्कर में आप ना पड़े क्योंकि वो क्या दिवार हमेशा ही बनी रहेगी क्योंकि पत्तर ना तो गलते हैं न जंग लगता हैं किसी भी प्रकार से खराब नहीं होते हैं तो यहां पर किसान भाईयों अगर मैं खर्चे की बात करूँ तो अभी हमारे जो पैसा लग रहा हैं उसके आदार पर मैं आपको बता हूँ तो यह जो लोडर है यह एक दिन में लगबग सो फिट की दिवार इस तरीके की बना देता है तिन आदमी इस लोडर पर काम कर रहे ह हैं तो सो फिट लगबग पचास गज दिवार जो हैं यह इस लोडर के जरी एक दिन में बना रहे हैं और एक दिन का जो इनका लोडर का जो हमारा खर्चा है वो चार हजार तीन सो रुपए हमने इसके इनके जो हैं फिक्स कर रहे हैं चार हजार तीन सो रुपए हम एक दिन के इनको दे रहे हैं और यह जो हैं इस तरीके से दिवार बना रहे हैं आगे से उस साइड से आप देख रहे हैं बनाते आ रहे हैं सामने की साइड से और इधर से तोड़ी इन्होंने बना रहे हैं इस बीच में यह बनवानी है तो च 14,300 रुपई का खर्चा इनका है और यह जो जितने भी पत्थर आप देख रहे हो यह वो उस साइट दिवार बना दी है जहाँ पर मैं खड़ा हूँ यह भी बना दी है और यह जो पत्तर पड़े हुए जितर गंटे जेसी भी को लगे इन खेट से उकालने में यह पूरा का यह पूरा लोट से जब जेसी भी न ही पत्थरों को निकाला तो 60-जी मेन उतलibo इनकाल दिए तो 하는 जीज वह और शोलिवन पने करने टेक्टर गंटे हुआ हैं पे इनके लोडर वालों के हो जाएंगे ये खर्चा इसमें लगेगा तो ये जो हिई टोटल दिवार की लेंद्थ हैं ये अगर मैं तकरीब आपको बताऊं तो ये लगबग लगबग छहसो से साथ सो फिट होगी तो छहसो से साथ सो फिट की ये दिवार हम बना रहे हैं और से ज़्यादा भी होगी लेकिन एक अनुमान के मुताबिक मैं बता रहा हूं उदर सामने से वो दिख रही हैं और यहां से यह आप देख सकते हैं यह सो फिट की दिवार यह होगी जहां पर मैं खड़ा हूं तो यह टोटल यह दिवार हैं और इसमें चार-पास दिन इनको दोगेगा तो यह एक एकड़ का नहीं है देखे साथ सितर गंटे जो भी जैसिवी के लगे वह जो भी पत्रों की हम दिवार बना रहे हैं यह कोई एक एक एकड़ का खेत दिख नहीं रहा आपको उदर की दिवारे तो कंप्लीट है यह इदर की दिवार बेकार हो रही थी रस्ते की साइड की तो इदर की हम बनवा रहे हैं तो यह एक एकड़ की नहीं है यह कापी ज्यादा लंबाई वाली है अगर इसको मैं गोल करूं तो आप यह मान सकते हो एक एक एकड़ में हो जाएगी चारों और की दिवारे बाकि इसका जो यह खर्चा मैंने आपको बता अच्छा करने की आउशकता नहीं है यह यहां पर जो पैसा लगा रहे हैं अभी इस दिवार का कुछ भी नहीं बिगड़ने वाला यह हमेसा सही रहेगी ना तो इसको कोई निल गाई इदर से उदर जा पाएगी ना यह कभी जमीन पर यह पत्तर गिरेंगे क्योंकि बड़ आप इस परकार का खर्चा कर सकते हैं तो आप अपने नहीं लगायों से अपने खेतों की शुरुक्सा के लिए जिंदगी पर का काम एक ही बार में कीजिए एक ही बार पेसा इंवेस्ट कीजिए और फिर जिंदगी पर अपने खेतों से कमाई कीजिए किसी भी परकार का वीडियो पसंद आए होगी अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगली नहीं वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद